नमस्कार, मैं हूं विवेक प्रकाश और आप देख रहे हैं The Front. अक्षय कुमार और आमिर खान एक साथ नहीं आएंगे। हाँ हाँ, चौंकिए मत, हम दोनों के एक साथ फिल्म में आने की बात नहीं कर रहे हैं। दरअसल आमिर खान की बहुप्रतीक्षित फिल्म लाल सिंह चड्ढा और अक्षय कुमार की फिल्म BachchanPandey एक साथ रिलीज होने वाली थी। लगभग दोनों के डेट जो है वो क्लैश कर रहे थे। इस वजह से आमिर खान ने अक्षय कुमार से एक रिक्वेस्ट की थी और ये कहा था कि अगर वो अपनी फिल्म की डेट, रिलीज की डेट टाल सकें तो बेहतर होगा, और अक्षय कुमार ने आमिर खान की इस रिक्वेस्ट को मान लिया है। यानी कि अब अक्षय कुमार और आमिर खान दोनों की फिल्में एक साथ रिलीज नहीं होंगी। आपको बता दें कि आमिर खान दो से तीन सालों में एक फिल्म बनाते हैं, मिस्टर परफेक्शनिस्ट के तौर पे जाने जाते हैं और जो भी फिल्म बनाते हैं वो उसमें अपनी पूरी दिल जान लगा देते हैं। ऐसे में आमिर खान ने ये रिक्वेस्ट इसलिए की थी क्योंकि आमिर खान पहले से निर्धारित कर चुके थे कि आने वाले क्रिसमस पे, यानी दो हज़ार बीस की क्रिसमस पे उनकी ये फिल्म लाल सिंह चड्ढा रिलीज होगी। लेकिन साजिद नाडियावाला की जो फिल्म है जिसमें अक्षय कुमार और कीर्ति सेनन, अ, जिसमें, अ, एक्टर्स हैं, ये फिल्म भी काफ़ी, अ, बड़े बजट की फिल्म है और इस फिल्म को भी क्रिसमस पे ही रिलीज करना था, उसकी डेट भी आ गई थी। लेकिन चूंकि ये दोनों डेट क्लैश कर रही थी और दो बड़े बजट की फिल्में, दो बड़े स्टार की फिल्में अगर एक साथ आती तो दोनों को ही नुकसान होता। शायद इसी वजह से दोनों ने दोस्ती की एक नई मिसाल कायम की है और बिजनेस को देखते हुए ये दोस्ती इस तरीके से निभाई है कि दोनों ही फायदे में रहें। आमिर खान की फिल्म अब दो हज़ार बीस के क्रिसमस पे ही रिलीज होगी, जबकि अक्षय कुमार की BachchanPandey की रिलीज की डेट अब आगे कर दी गई है और सूत्र ये बता रहे हैं कि ये फिल्म अब बाईस जनवरी दो हज़ार इक्कीस को रिलीज होगी। आपको बता दें, दोनों ने एक दूसरे को ट्वीट करके थैंक यू भी बोला है, धन्यवाद बोला है और आमिर खान ने खास तौर से अक्षय कुमार और साजिद नाडियावाला को उसके लिए धन्यवाद दिया है। दूसरी तरफ से जवाब में भी अक्षय कुमार ने ट्वीट करके और आमिर खान की प्रशंसा की है। कुल मिलाकर के ये है कि इस साल के अंत में और अगले साल की शुरुआत में ही दो ऐसी फिल्में आपको देखने को मिलेंगी जिसके लिए आपको थिएटर में जाना मजबूर होना पड़ेगा। अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।
सब्सक्राइब कर लीजिए हमारा YouTube चैनल The Front और बेल आइकन दबाकर नोटिफिकेशन जरूर लीजिए।